हेलो एंड वेल्कम अब्रीवान स्टार्ट करेंगे मारे आज के सेशन को यह हमारा करन्ट अफेस का फर्स सेशन होगा मतलब कि इस साल के जो करन्ट अफेस है यह हम पढ़ने वाले हैं हमारी जो सिरीज है करन्ट अफेस की क्लास का टाइमिंग 4.30 रहेगा ओल्मोस्ट एक दिन छोड़के आपको क्लास मिलती रहेगी और इस क्लासे के अंदर इन क्लासे के लिए हम क्या करेंगे आपके एक्जाम के लिए करन्ट अफेस तो इस ताइम पर बहुत हाई टाइम है खुद को संभालने का किस से संभालने क का डिस्ट्रेक्शन से संभालने का नेगेटिविटी से संभालने का नर्वसनेस से संभालने का कुछ लाना है अपने अंदर तो पैशन को लेकिया यह पॉजिटिविटी को लेकिया यह मोटिविशन को लेकिया यह तो शुरुवात करूआ एक बहुत ही अच्छे से कोट के होसले होने चाहिए होसले भुलंद कर रास्ते पर चल दे तुझे तेरा मुकाम मिल जाएगा बढ़कर अकेला तु पहल कर देखकर तुझको काफिला खुद बन जाएगा है ना तो शुरू करिए बस एक बार के लिए शुरुवात कीजिए आप देखेंगे आपको लोग फोल करने वाल है MSP मैं सिरफ MSP करवाने वाला नहीं हूं मैं MSP के साथ स्था सथ बहुत सारी चीजा और भी कवर करने वाला वह क्या होंगी मैं आपको शुरू करने से पहले बता देता हूँ कि हमारा इस लेक्चर होगा इसके अंदर हो कवर क्या क्या करने वाले हैं तो first of all हम start करेंगे MSCP के साथ के MSP यानि minimum support prize होते क्या है उसके बाद discuss करेंगे CACP का role क्या है हर बार CACP तो सुना है ये भी जानते हैं कि वो recommend करता है MSP को बट basically role क्या है क्या सिर्फ recommend करता है बात करेंगे CACP की उसके बाद CCEA जिसे cabinet committee and economic affairs कहा जाता है उसका भी discussion करेंगे जिसके chairman prime minister साहब होते हैं उसके बाद cost of cultivation और cost of production क्या है इसके बारे में जानकारी लेंगे देन बात करेंगे method of calculation ये जब हम calculate करते हैं किसको calculate करते हैं हम जब calculate करते हैं MSP को तो क्या-क्या method हम उसके अंदर use करें उसके बाद बात करेंगे खरीफ and Rabi के MSP को खरीफ and Rabi के MSP's discuss करेंगे and सबसे last में जिसमें मैंने कम से कम धाई घंटे लगाए हैं मैंने almost 15-16 paper उठाए जहां से मुझे question चाहिए था कोई ऐसा question जो पूछा गया हो किसी exam के अंदर तो central से लेके और आपके state exam तक सारे के सारे मैंने यहाँ पे questions said कि हैं जो भी किसी exam में तैयारी कर रहे हैं मैं आपको एक छोटी सीज बताना चाहता हूँ जब मैं यह 30 minutes का lecture cover करूँगा ना आप मुझे कहेंगे sir सब कुछ समझ आ गया overconfident नहीं हो विश्वास है कि इतनी मेहनत करी है कि तुम्हें समझा दूँगा लेकिन फिर बता दू तो सिरफ समझने से कुछ नहीं होगा अक्सर बच्चे बिना language के असान तरीके से समझना चाहते हैं चोटा सा doubt आये तो वो भी teacher से ही पूछना खुद सोल नहीं करते हैं क्यों नहीं करते हैं मैं आपको proof दिखाता हूँ कि जब तक language पे command नहीं है for maintaining the PDS or public distribution system and for building a buffer stock is known as इन prices को क्या बोला जाता है minimum support price, procurement price, issue price, ceiling price या फिर saturated prices अराम से question को पढ़िए उसके बाद मुझे right answer दीजे के इस प्रशन का सही उतर A, B, C, D में से क्या आएगा I'm waiting for your answers अराम से answer कीजेगा और साथ साथ देखते रहिएगा कि answer chat के अंदर क्या आ रहे है मैंने पहले ही कहा कि language पे command बनाना बहुत जरूरी है और मेरी class अगर पहली बार attend कर रहे हैं तो मैं के information आपको देना चाहूँगा मैं पढ़ाते टाइम comments नहीं पढ़ता और comments पढ़ते टाइम मैं पढ़ाता नहीं हूँ तो मैं पढ़ाना शुरू करूँगा और comments आपके last में देखूँगा आप कुछ भी लिख रहे होंगे मैं सिर्फ answer चेक करूँगा बाकी message ignore करूँगा तो यह मत समझना में ignore कर रहा है मुझे पढ़ाना है तो पहले पढ़ाने दीजिए बीच में कुछ मत पूछिए सिर्फ topic पे रहिए आलतू फालतू course की बाते नहीं करनी है ठीक है So A and B A and B आपके सामने दो answer मुझे मिल रहे हैं इस question का right answer आएगा इस question का जो right answer है वो क्या आएगा उसको समझने के लिए पहले question की language पे चलते है question कहता है the price at which the government was purchasing food grain government उसे food grain प्रचेज कर रही थी for maintaining the public distribution system PDS वो जो राशन की दुकानों मिलता है उसको maintain करने के लिए साथ सथ buffer stock को भरने के लिए फिर buffer stock को maintain करने के लिए तो government इस price को use कर रही थी 70% ने कहा MSP जो इस question का सारा सर गलत उतर है इस question का जो right answer आएगा हुआएगा procurement prices क्यों आएगा आपको बताता हूँ देखिए question में कहा गया government was purchasing तो government MSP rate पे food grain को नहीं लेती है भाई यहाँ पे food grain लिखा गया था government MSP rate पे food grain भी लेती है pulses भी लेती है oil seed भी लेती है 22 प्लस एक एक मतलब sugar gain है अदरवाइस 22 crops को MSP भी लेती है लेकिन food grain की बात करेंगे तो food grain को government ले रही थी procurement prices पे तो आपके सामने हैं आपका question किस तरह से गलत हो गया procurement prices का right answer आएगा मैं अच्छे से आपको समझा दूँगा कि procurement price क्यों है because यह समझाने के लिए मुझे थोड़ी कहानी बतानी पड़ेगी CACP की starting की starting के बाद जब मैं उनके 10 सालों काम बता दूँगा आप अच्छे समझाएंगे answer क्यों है बट मैंने आपको शुरुवात में यह कहा पढ़ना और concept शार not only important select होना है तो language बे कमांड बनानी ही पड़ेगी वरना यह होने वाला है अब क्या करते हैं अब पहले समझते हैं फिर आपको पिछले question का answer automatically समझाएगा मैं guarantee देता हूँ कि एक एक चीज़ समझाऊँगा बस मेरे साथ रहना अगले 30 minutes के लिए तो first of all what is minimum support price है क्या देखो minimum support price की बात करेंगे तो basically है क्या कि हमारी जो सरकार है वो किसी भी काम के अदर intervention कर सकती है उसके पास power है अगर वो कह दे कि YouTube पे शाम को कोई बंदा class नहीं ले सकता भाई अगर order आगे तो follow करने पड़ेंगे 2000 के note बंद हो गई तो government ने order दिया बंद करने पड़े तो government क्या करती है farmer जो ज़्यादा income generate नहीं कर पाते उनके पास ज़्यादा पैसा नहीं है तो उनको उनकी फसलों की सही कीमत मिले इसके लिए government क्या करती है market के अंदर intervention करती है कि अगर किसान market के अंदर बेच रहा है और उसे उचित मूले है सही rate नहीं मिल रहा तो उसे सही rate मिलता रहे इसके लिए government क्या करेगी market के अंदर intervention करेगी और market में intervention करके एक fixed price decide कर देगी minimum price decide कर देगी कि इससे उपर भिकराओ तो farmer की मरजी अगर उससे कम भिकराओ तो वो सरकार को बेज सकता है उन्ही prices को जो minimum price सरकार किसानों के उत्पादन के लिए फिर किसान जो हमारे उनकी community के लिए decide करती है those price are known as minimum support price तो minimum support price क्या हो गया जी rate हो गया जिस पे government क्या करती है purchase करती है या फिर procure करती है crops को किन से farmer से तो वो सरकार के द्वारा दिया गया जो minimum rate है जिस पे सरकार क्या करेगी अलग-अलग अजंसियों के माध्यम से अलग-अलग अजंसिया मतलब अगर wheat and rice को खरीदना है तो वो food corporation of india खरीता है सरकार के द्वारा निर्धारित MSP rate पे जूट को खरीदना होगा तो जूट corporation of india खरीता है cotton को खरीदना होगा तो CCI cotton corporation of india खरीता है अगर sugar cane को खरीदना होगा तो sugar milk खरीती है previous decided FRP पे और oil seed or pulses को खरीदना होगा MSP पे तो कौन खरीदता है ना fade खरीदता है तो यह सारी government की अजंसिया है जो government द्वारा decide किया कि rate के उपर क्या करती है वस्तुओं को products को खरीदती है यह बातों clear होगी उसके बाद MSP जो था वो पहली बार introduce हा वीट के लिए कब 1966-67 में क्यों हुआ था क्योंकि 1965 के अंदर कौन आया था CACP आया था CACP की जो स्थापना है वो कब होती है वो 1965 के अंदर होती है उसके बाद MSP का सिलसिला start होता है सर इसके बाद ही क्यों होता है क्योंकि MSP वो है जिसे recommend कोन करता है जिसे CACP recommend करता है तो MSP की जो recommendation है वो CACP देता है तो जब CACP आया उसके बाद recommendation आना start होई CACP कब आया 1965 में 1965 के अंदर FCI भी आ गया था FCI और CACP दोनों same time पर आये CACP आ गया उसके बाद क्या हुआ उसके बाद MSP का introduction हुआ पहली बार जो MSP दिया गया वो किस पर दिया गया wheat के अंदर दिया गया बट यह line जादा important है present system was evolved in 1975-76 सर यह क्या मतलब अब ध्यान से समझना हुआ क्या जब 1965 के अंदर CACP भी आया FCI भी आया उस time पर सरकार क्या करती थी food grain को procurement करती थी खरीती थी किसके लिए buffer stock maintain करने के लिए public distribution system maintain करने के लिए तो उस time पर जो आपके wheat और rice थे उसको लिया जाता था कि इस पर procurement prices पर procurement price भी आ करते थी उस time पर, statutory price भी आ करते थी उस time पर, यह होता क्या है जैसा कि मैंने बोला food grain के लिए, ना तो मैं oil seed बोल ला हूँ, ना मैं pulses बोल रहा हूँ, only जो cereals है और उसके अंदर भी कौन wheat and rice तो wheat and rice को सरकार खरीती थी procurement price पर, तो एक तरफ था minimum support price, एक तरफ था procurement price और एक statutory price भी हुआ करते थे, तो यह बात तो चल रही है 1966-67 की, लेकिन 1975-76 में जाके क्या हो गया, सब कुछ बंद कर दिया गया, और एक single set of policy ला दी गई, जिसका नाम था MSP, पहले भी MSP चल रहा था, लेकिन उसके साथ कुछ कुछ और pricing policy भी थी, अब एक single policy आ गया, जिसका नाम क के अंदर, तो इसके पहले बाकी pricing policy भी थी, और यहां से आके, जैसा MSP, अब आज देखते हैं न, ऐसा MSP कम स्टार्ट हुआ, 75-76 के अंदर, लेकिन एक्चुली पहले ही स्टार्ट हो गया था, बाकी price के साथ, वो 1966-67 था, अब आपको समझाया होगा, कि इस question का answer, minimum support price ना आ के procurement price क्यों आया, क्यों कि government क्या कर रही थी, government खरीद रही थी, किसको food grain को, किसके लिए, PDS के लिए, और buffer stock के लिए, तो किस पे खरीद रही थी, procurement prices, बताओ, अब question clear हुआ के नहीं हुआ, बर paper में आ सकता है, तो language पे command बनाना बहुत जरूरी है, आगे चलते हैं, तो MSP स्ट आट हुआ, इस टाइम पे, present system आया है, इस टाइम पे, MSP बताया कब जाता है, announce कब होता है, declare कब किया जाता है, अभी वाला जो MSP है, शायद यह 18 October को बताया गया था, आज मैं यह class ले रहा हूँ, कब 20 November को ले रहा हूँ, 18 October को रभी के MSP announce कर दिये गे थे, और आपको पता करेंगे तो हमारा जो रभी शीजन है, रभी शीजन की जो सौइंग है, वो कब होती है नमंबर, December में नहीं नहीं, रभी सीजन की जो सौइंग होती है, वो अक्टूबर, November के अंदर ही होती है, यह कह दो, कि आधा अक्टूबर और शुरू वाला आधा November, उसके time के आस पास sewing होती है तो जैसे sewing की starting हुई वैसे ही क्या announce होगे MSP announce होगे मतलब sewing के starting के time पे announce हो जाते है beginning of sewing season जो है उस time पे क्या हो जाते है start हो जाते है beginning of sewing season पे क्या हो जाते है MSP जो है वो क्या कर दिये जाते है declare कर दिये जाते है MSP जब किसानों को दिया जाता है तो उसके पहले count किया जाता है कि किसानों का जो cost है कौन सा cost per kivental के per kivental cost कितना आता है किसानों का तो मान लोग किसानों cost आया है 1000 रुपे per kivental तो उनको पैसा बढ़ा के देना पड़ेगा ना 1502, 1602, 1702 सरकार की मर्जी है लेकिन बढ़ा के दिया जाएगा तो जो budget आया हमारा कौन सा budget आया जो हमारा budget आया 18-19 का उसमें government ने announce कर दिया कि भाई या हम जो MSP देंगे ना वो कम से कम 1.5 तो देंगे ही देंगे मतलब कि जो farmer है उसको 50% का मुनाफ़ा तो देंगे ही देंगे कि मालो 1000 रुपे farmer का खर्चा आया तो 50% कित है उससे ऊपर भी दे तो यह जो minimum 50% वाली बात है यह 2018-19 के budget में कई सरकार ने और अगर pricing policy की sugar cane के लिए बात करते हैं बाकी जो 22 क्रोप है आगे बताओंगा कौन कौन सी है उन 22 क्रोप के लिए जो policy है वो तो MSP ही है लेकिन जो 23 क्रोप है जिसका नाम sugar cane है उसके लिए जो pricing policy है उसका नाम क्या हुआ उसका नाम हुआ FRP यहां तक समझ आ गया तो एक प्यारा सा वाई दीजिए नहीं समझ आया तो अपना doubt लिखिए उसके बाद मैं आगे चलूँगा और मैं फिर से announce कर दूँ मैं किसी type के comments को नहीं पढ़ता हूँ जब तक मेरी class खतम नहीं होती बाद में आपके जो doubts है मैं answer definitely करूँगा तो जो ये course की बाते लिख रहे हैं वो last में बूचिए मेरे से ठीक है जी ये वाली बात सबको समझ आ गई है MSP क्या होते हैं वो समझ आ गया कब क्या change हुआ ये भी समझ आ गया अब बात कर लेते हैं total crops कितनी है अक्सर ये जगड़ा जलता रहता है बच्चों के groups के अंदर discussion चल रहा है मुझे इन group से ये भी पूछना होता है मतलब मुझे नहीं पूछना मैं कौन हो पूछने वाला पर ये group के अनल बच्चे discuss कर रहे होते हैं तो कौन से वहां पर authentic source बैठे हुए जो doubts का answer करेंगे मैंने शुरुवात करते time कहा के distractions से बचिए ये groups ही मुझे लगता है distractions है है ना बच्चा अच्छा भला माइंड में लेकर बैठे 22 प्लस वान किसी ने group में 24 कह दिया वो विचारा माथा मार रहा है उस group के अंदर पूछ रहा है वहां पूछ रहा है गूगल पे सर्च कर ले आदा हटा वेस कर लिया बेमतलब का अच्छा भला पता था नुक्सान कर साइम होता है अगर बात करते हैं किस की बात करते हैं टोटल क्रॉप अंडर MSP देखें मैंने शुरुवात में बोला कि शुगर केन के लिए जो पोलिसी है ना वो FRP है फेर एंड रिमर नेटिव प्राइजेज है यह पीछे फुल फॉर्म भी लिखी होई थी शुगर केन के पोलिसी है वो है फेर एंड रिमर नेटिव प्राइजेज जिसे FRP कहा जाता है ठीक है तो अगर MSP की बात करेंगे ना तो MSP के अंडर में तो क्रॉप साती है 21 लेकिन एक जो है वो डिसाइड होता है शुगर केन के लिए जो अपने आप में FRP है तो टोटल 23 हो जाती है ले लेकि उसकी रिकमेंडेशन भी CACP ही करता है MSP ही MSP की सासाद FRP की दोनों की रिकमेंडेशन जो CACP करता है और दोनों का ही decision making जो हो किसके पास है Government of India कैदो Ministry of Agriculture कैदो या फिर Cabinet Committee on Economic Affairs कैदो इन के पास है तो इसलिए कितना हो गया 22 प्लस 1 अब इन 22 प्लस 1 में जाएंगे तो 14 यहां फसले तो कौन सी आती है भाई किस में आजाती है, थे किसमें आ जाती है, आपको काउंट के आजी है JAMES प्लैले नियुक सिरे लिए है ज हूंड़ का स्यक्ति है ही शूगर और चिछ सुगर यहां जाता है पर 23 में जो यहाँ पे 3 है 2 प्लस है कि इसलिए total कितने 22 प्लस है एक हो गया या फिर इस तरह से divide ना करके ऐसे divide करें कि MSP में जो 23 फसल है उसमें से कौन से कितने है तो सबसे पहले तो serals आगे serals कितने आगे? serals आगे आपके 7 कौन-कौन से 7 serals है? देखो wheat and rice तो सबसे पहले clear है फिर maize आजाता है फिर आपका soghum आजाता है फिर pearl millet आजाता है फिर barley आजाता है और फिर क्या आजाता है आपका barley के बाद it should be ragi है ना? एक ragi आजाता है तो 7 serals के लिए decide कि आजाता है कौन-कौन 7 serals हो गया आपके paddy हुआ, wheat हुआ, maize हुआ, sorghum हुआ, pearl millet हुआ, barley हुआ, ragi हो गया 7 तो serals हो गया उसके बाद क्या आजाते है? उसके बाद साथ ही oil seed आजाते है उसके बाद आपके commercial crop मैंने अभी आपको बताए commercial के अंदर कोन आता है? jute, copra, sugar cane, sartini तो हुई, चोथी कोन से है? चोथी cotton cotton को खरीफ में लिया जाता है लेकिन cotton को commercial माना जाता है फिर से plus करके देख लो 7, 7, 14, 5, 19, and 4 कितना हो गया? 23 23 प्लस एक sugar के इनका ध्यान रखना पड़ेगा तो ये क्या होगी? हमारी crops होगी? किस के अंडर? MSP के अंडर? lovely सब आई दीजिए अगर आपको ये बात भी clear हो गई है कि MSP के अंडर में कितनी crop आती है? straight forward MSP, MSP बोलोगे तो 22 ही आती है भाईया लेकिन MSP से आगे बढ़के FRP जिसे CACP ही decide करता है वो बोलोगे तो फिर कितनी फिर 23 हो जाएंगी यहां तक बात clear हो गई? ठीक है आगे चलते हैं कभी-कभी थोड़ा सा कुछ-कुछी जोगो discourage भी करना पड़ता है एक class मेरा भाई है जो पहले तो किसी course की बात कर रहा था मैंने बना कर दिया तो वो एक और बात कर रहा है मैं निवेधन करूँगा कि MSP की MS MS स्वामी नाथन पड़ती क्या है जो यह बार-बार लिख रहा है थोड़े ही mature बनिये आप अगर इस platform पे तो यहां पे mature बच्चे आते हैं बार-वी के बात वाले कम होते हैं graduation वाले जाद मैं अभी आगे आने वाला मैं पहले आपको दिखालता फिर ही पढ़ा दूगा आप बच्चे कप पढ़ेंगे ओके तो यहां पे क्या हुआ serial 7 आगे oil seat 7 आगे pulse 5 आगे commercial crop 4 आगी 22 प्लस 1 होगे यह बात clear होगे MSP के अंदर CACP का रोल क्या है MSP जो है इसके अंदर CACP का रोल क्या है CACP की पहले तो full firm जान लीजिए Commission for Agriculture Cost and Prices यह करता क्या है ठीक बोल रहे हो decide करवाने के अंदर CACP major role play करता है अगर आप मेरे से बुचो के सर कैसे पढ़ाई करें मैं बोलू ऐसे ऐसे पढ़ाई करो अब तुम मेरे कहने पढ़ाई करो तो recommend तो मैंने किया था बढ़कर तुम रहे हो लेकिन recommend करना कमपल सरी है ना जब तक पता ही नहीं होगा तो फिर कैसे बात चलेगी है ना तो नहीं हो पाएगी तो ऐसे CACP है CACP जो है जैसा कोई शुरूर में बताया था CACP कब आया था 1965 में और उसी टाइम पर कौन आया था 1965 में एपसी आई भी आ गया था तो एपसी आई और CACP दोनों सेम टाइम पर आते हैं उसके बाद अगर बात करें जो 1965 में आ था ना उस टाहिम इसका नाम था agriculture price commission ASP है ना AP APC APC बोले तो agriculture price commission 1965 में लेकिन जो इसका नाम आज आ पढ़ते हैं commission for agriculture cost and price यह कब हुआ था यह 1985 के अंदर हुआ था ध्यान रखना 65 में पुराना नाम है और 85 के अंदर नया नाम हो गया chairman जो है यह professor विजयपॉल शर्मा है काम क्या CACP का हो सबसे बड़ी बात आपको या रखना पड़ेगा यह calculation करता है किस method से करता है आगे बताने वाला हूं यह calculation करता है MSP की सहाथ सबसे recommend करता है वो बताता है सरकार को कि इतना खर्चा हो रहा है किसानों का और इतना MSP होना चाहिए होगा के नहीं होगा वो final नहीं है लेकिन इतना होना चाहिए और उसके बाद क्या करता है यह publish करता है यह publish कर देता है MSP को publish कर देगा मतलब यह उसके बता देगा भाया इतना क्या हो गया MSP हो गया ल अब यहां तो कोई डाउट आया हो तो लिखना जो यहां तक पढ़ाया उसमें से डाउट आया हो तो लिखना था कि दुबारा एक्स्प्लेइन कर सकूँ उसके बाद बात करते हैं about various price process तो जैसा कि मैंने बताया recommend तो कौन करता है CACP कि इतना MSP होना चाहिए तो MSP को recommend तो करता है CACP calculation की बात कर लो या फिर estimation की कि कितना खर्चा आ रहा है किसानों का तो calculation भी कौन करता है CACP लेकिन announcement की बात करो decision making की बात करो या MSP fixing की बात करता है वो कौन करता है वो government of India करती है या फिर C.C.A करता है या फिर क्योंकि C.C.A तो government का पार्ट है ना C.C.E.A जो है Cabinet Committee on Economic Affairs इसके chairman यह हमारे Prime Minister या नरेंदर मोधी जी है और साथ-साथ यह कौन deal करेगा इससे Ministry of Agriculture and Farmers Welfare तो आप से पूछा जाए MSP कौन decide करता है तो Ministry of Agriculture and Farmers Welfare भी उत्तर हो सकता है हम MSP rate पे लेंगे तो जितनों से ले पाएंगे लिया जाएगा लेकिन सबसे नहीं लिया जाएगा क्योंकि MSP pricing policy है लेकिन यह legal act या फिर कोई guarantee नहीं है कि सबसे लिया ही जाएगा विकोज guarantee होगी तो किसान फिर case कर सकता है government के against जा सकता है कि आपने guarantee दी थी but MSP is not a guarantee it's a pricing policy policy है कि लिया जाएगा तो जितना government ले पाए यूतना लेगी बाकी लोगों से नहीं लिया जाएगा यहां तक clear है ठीक है ओके कोई doubt नहीं है है ना चलो आगे चलते हैं यहां तक सारे लो clear है process मैंने आपको समझाई अब आते है method of calculation पे और एक हमारे दिल खुष मीना शाप जी है मीना नहीं दिल खुष सिंग है दिल खुष का दिल खुष करते हैं विकोद वह इसी point पे थे तो अब शाय दिल का दिल खुष होगा क्यों होगा क्यों कि MSP के method की बात करते हैं calculation method की बात करते हैं तो MSP की जो calculation method है वो तीन होते हैं कोन-कोन से तीन होते हैं मेरे साथ साथ बोलिए पहला होता है A2 method दूसरा होता है A2 plus FL method और तीसरा कौन सा होता है तीसरा होता है C2 method तीन method कौन-कोन से आगे A2 A2 plus FL और C2 बहुत simple है simple कैसे इसको समझना पड़ेगा आपको कैसे समझना पड़ेगा अगर मैं आपसे पूछो कि आप जब agriculture करते हो खेती जब करते हो तो खेती में आपके क्या-क्या खर्चे आते हैं क्या-क्या खर्चे आते ह हो है ना अगर investment की बात करें खर्चे की बात करें तो हमारा जो खर्चा आता है वो किन कामों पर आता है वो खर्चा जो है जैसे seed लिखा गया of course यह seed पर खर्चा आजगता है fertilizer पर आ चकता है है ना या फिर wages लिखा गया मतलब जो मजदूरी होती है दिहाडी होती है मजदूरी के उस पर भी आएगा तो इस तरह से seed हुआ, input हुआ, fertilizer हुआ, labor हुआ, इस पर हमारा खर्चा आएगा तो input cost काउंट कर लिया जाता है मतलब कि अलग-अलग input पर कितना खर्चा आया total जो खर्चा आया उसको divide कर लिया जाता है कितने किवंटल प्रेडक्शन हुआ, तो total खर्चा divided by total किवंटल तो पर किवंटल खर्चा आगया आपका तो आपने यहाँ पर क्या किया, आपने A2 method को यूज किया, जो सिर्फ और सिर्फ किसको calculate करता है, input cost गरनी paid out cost को जो पैसा आपने दिया है, चाए irrigation के लिए ओ, चाए seed के लिए ओ, चाए labor को दिया ओ, fertilizer को दिया ओ, या pesticide को दिया ओ, जितना खर्चा आया वो count कर लिएगा, यह कौन सा method है, यह A2 method है, लेकिन अगर इस method की बात करूँगा, तो अब सारे लोग जानते हैं, कि जब खेत में काम करते हैं, तो हमारी family भी साथ में काम कर रही होते हैं, अगर आप farming community से हैं, तो आप भी खेत जाते होंगे, खेत में काम करते होंगे, अगर आपने शाम को क क्या होता है शाम तक काम करने पर क्या आपके फादर आपको बोलता है कि यह li better ay आय तेरी ध्यार Zero पर नहीं बोलते भाई ऐसा क्यों से Mississippi यह डंड पर फैमिली को पैसा दिया नहीं जाता प्र कर measurements नहीं इभा तो तो खरचा ज़्यादा दिखेगा और सरकार को में अगला जाता है जिसे कहा जाता है a2 प्लस a2 तो आपका ऊपर वाला ही आ जो आपने पिछला देखा था, A2 method हमारा जो हो गया, वो कौन सा हो गया, वो तो input cost हो गया, पर FL method की बात करें, तो A2 के साथ जो अब की बार FL जुड़ा है न, वो क्या जुड़ा है आपका, वो family labor ही जुड़ा है, तो यहाँ पर हमने क्या कर दिया, value of unpaid family labor को भी जोड़ दि कौन सा आगया, A2 plus FL method आगया यह, इसमें input cost plus family labor को हमने जोड़ दिया, यह वो method है, जिससे इस time पर MSP देने के लिए, CACP क्या करता है, यूज करता है, इस method को CACP इस time पर यूज कर रहा है, क्या देने के लिए, खिसानों को MSP देने के लिए, अब, एक commission था, जिसका नाम थ commission on farmers, 2004 में बनाया गा था, जिसके chairman साहब, Dr. MS Swaminathan जी थे, है न, तो MS Swaminathan जी ने बताया, कि आप यह जो formula यूज कर रहे है, जो method यूज कर रहे है, गलत है, तो Swaminathan जी ने recommend किया, क्या recommend किया, कि आपको जो use करना चाहिए, वो कौन सा करना चाहिए, C2 method करना चाहिए, तो ये वाला तो method है, मैंने अभी आपको बताया, कि A2 प्लस FL जो method है, वो तो क्या कर रहा है, वो use कर रहा है, CACP, लेकिन बात करें कि स्वामी नाथन method की, स्वामी नाथन method तो नहीं है, बेसी के लिए, पर ऐसा किसान कहते है कि स्वामी नाथन आयो की report को ले किया, वो इसी लिए कहते हैं, क्योंकि ये जो था, ये recommend किया था स्वामी नाथन जी ने, तो स्वामी नाथन जी ने recommend किया, तो मैं एक बार के लिए यहाँ पे लिखे देता हूं, स्वामी नाथन method, मतलब ऐसा कुछ निया कि वो method है, स्वामी नाथन जी का, पर उनकी recommendation है, तो ये recommend किया गया था पे लेगा, रेंट पे पट्टे पे लेगा, तो उसे महीने का साल का पैसा देना पड़ेगा ना यार, वो कौन काउंट करेगा, और अगर अपनी जमीन उसने ले रखिया, तो जो पैसा लगा रहा है, उस पे इंटरस्ट भी तो बनता है ना यार, वो कौन काउंट करेगा, त तो A2 प्लस FL के साथ साथ rental और interest जो बन रहा है land और assets पे, assets जिसे dual हो गया, tractor हो गया है तो assets और आपकी land पे जितना interest या जितना rent बन रहा है वो भी जोड़िये, तो A2 भी आ गया, FL भी आ गया और rental और interest भी आ गया, आपको पता है यहाँ पे जो खर्चा आता है यहाँ पे जो method से जादा आता है, तो अगर सरकार इस method से calculation करेगी, तो सरकार को MSP 40% जादा देना पड़ेगा, जितना अभी दिया जा रहा है, तो इससे क्या होगा हमारे किसानों को फाइदा होगा, क्योंकि उनको जादा MSP मिलेंगे, लेकिन यह method सरकार की committee ने, commission ने recommend तो किया, लेकिन स सरकार इस time पर CACP उपयोग में लेता है, अब मुझे आपका एक lovely सा Y चाहिए होगा, अगर आप तीनों method को अच्छे से समझ पाया है, नहीं समझ पाया है, तो बिंदास doubt बोलिए, पर समझ आया है, तो Y लिखिए A2, A2 प्लस FL और C2 method, C2 को C2 क्यों कहा जाता है, क्योंकि C C2 जाना, उसमें सारे खर्चे जुड़ जाता है, comprehensive cost उसमें आ जाता है, तो वो CC method होता है, comprehensive cost, input का भी आ गया, family का भी आ गया, interest भी आ गया, rent भी सब कुछ, comprehensive एक साथ आ गया, तो वो 2C आ गया, इसलिए उसको C2, C2 method कह दिया जाता है, ठीक है, सब लोगों ने वाय लेक दि लिख ली है, अब अगर cost की बात करेंगे, जो cost calculate किया जाते है, वो कैसे किया जाते है, दो तऱ होता है, एक होता है cost of cultivation, एक होता है cost of production, आप जब sonst करते हैं, Sowing से लेके Harvesting तक जो खर्चा होता है Sowing से लेके Harvesting तक का खर्चा है जो का है तो पर d Wrestar अधा है उसको तो तो कहा जाता है Coast of cultivation क्यांकि वो cultivation का cost अधा है Lेकिन Sowing से लेके Marketing तक जो cost आता है जो per Crowd expect खर्चा आता है उससे क्या बोला जाता है पर एकड या पर हेक्टेर आया वो तो क्या है पर एकड या पर हेक्टेर जो आया वो तो cost of cultivation है लेकिन जो पर किवंटल आया up to marketing because बेचना भाई per किवंटल की बात कर रहे हो तो बेचने के अंदर जो खर्च आया वो भी तो account करना पड़ेगा ना लेकिन कल्टिवेशन में मार्केटिंग फोफ नहीं आएगा तो कल्टिवेशन में थो kavैर्वेसिटिंग तक आएगा लेकिन production मार्केटिंग तक आएगा लेकिन cost of production का मतलो एक किवंटल पर जो खर्चा है तो वो cost of production हो जाएगा और एक hectare के अंदर कितना खर्चा है वो cost of cultivation हो जाएगा दोनों बातें आपको समझ आ गई होगी है न cost of cultivation और साथ-साथ cost of production चलिए जी आगे चलते हैं अब किसकी बात करते हैं अब बात करते हैं MSP of Rabi and Kharif season है ना Rabi और Kharif के जो MSP हैं वो क्या है इससे हमेशा कोशन पूचा जाता है हर बार कोशन पूचा गया है मैं आपको कोशन भी दिखाने वाला हूँ जो एक्जाम के अंदर पूचे गई है है ना अब करते हैं अब बात करते हैं अब काको करण ना song AATT करता रहूंगा तो यह यहां पे सारे Kharif कुड़ोप के MSP और यह सारे के सारे Rabi Kruप के MSP है खरीफ हो गया रभी हो गया उसके बाद बच गया आपका कौन सा कमर इस जोट आ गया कोपर आ गया तो जोट का जो इस टाइम पर चल रहा है यहां पर आपको MSP एक नहीं याद करना पड़ेगा आपको दोनों MSP याद करने पड़ेंगे 2023 का भी याद करना पड़ेगा 2024 का भी याद करना पड़ेगा सर यह 23,24,25 का मतलव क्या है मैं आपको बता देता हूं कि जब बात करते हैं किस की आपके production की या फिर आपके MSP की अभी अभी जो कुपेपर हुआ लग वग तीन हफते पहले हुआ था आपको अगर पता हो तो नबार्ड ग्रेडेगा उसने पूछा था what is the MSP of TUR for marketing season 2022-23 जबकि यह वाला भी announce हो चुका था अभी वाला 7,000 है उसने पिछले वाला पुछा था आपसे तो आपको दोनों याद करने पड़ेंगे 22-23 का 23-24 का और यहाँ पे 23-24 और 24 सर यह क्या साल क्यों बदल रहे है देखिए जी जब तो आप खरीफ की बात करेंगे तो खरीफ वाला तो चलेगा 22-23 या फिर 23 अभी रभी जैसे आने वाला है अभी रभी स्टार्ट हो गया तो अब देखिए ना 23-24 का मतलब क्या हो गय अभी जब रभी को आप ग्रो कर रहे हो रभी जो इस टाइम पे ग्रो हो रहे है वो ग्रोइंग ताइम तो चल रहा है 2023 और कटेगा 2024 में लेकिन भीकेगा तो 2024 में ना तो यह RMS जो लिखा गया ना है ना यह RMS रभी मार्केटिंग सीजन तो पिछला साल का जो भीक गया क्य बढ़े MSP आपको दोनों याद करने पड़ेंगे यह के साथ आपको यह भी याद करना पड़े है कोस्ट कितना आता है यह भी पूछा जा सकता है किस पर कितना कोस्ट आ रहा है lowest कोस्ट किस पर आ रहा है highest कोस्ट कितने पर आ रहा है अगर यह याद कर लिया फिर आपको जीरो से जीरो हो गया और कितना हो गया साथ में से दो गया तो पांच आ गया दो में से दो जीरो एक सो पचास में बढ़ गया तो यह यहां पर लिखा गया आपको याद नहीं करना पड़ेगा यह यह तो आप खुद भी अचलों के लिए हेवला MSP है 24-25 का MSP है उमीद करता हूं Marketing Season आइटम आपको समझ आ गई होगी यहां पर रभी Marketing Season लिखा गया है उदर खरीफ Marketing Season लिखा के MS खरीफ Marketing Season और MS क्या हो गया आपका रभी marketing season बाकी जूट और कोपरा के लिए आपको बता दिया और जो शुगर केन के लिए है वो MSP नहीं है वो कितना है FRP और यह आपको पहले से ही पता होगा शुगर केन का जो FRP है वो कितना है 315 रुपे किवंटल है कितना है 315 रुपे किवंटल है और यह 315 रुपे किवंटल शुगर के इनका FRP है यह 10.25% recovery rate पे है BRICS आपने सुना होगा recovery rate आपने सुना होगा या फिर आपने sugar सुना होगा कितनी sugar उससे मिले कितना recovery हो जाएगी तो 10.25 पे क्या होगा आपको 315 रुपे किवंटल मिलेगा उसके साथ साथ अगर आपका recovery rate बढ़ जाता है शुगर अगर गनने से ज़्यादा मिल रही है तो आपको 3.07 3.07 पर किवंटल फोर इच 0.1% इंक्रीज पे दिया जाएगा अगर 0.1% बढ़ता है तो पर किवंटल रेट बढ़ा दिया जाएगा 3.07 और अगर थोड़ा सा कम होता है थोड़ा सा 0.1% कम होता है तो पर किवंटल फोर रेट इतना घटा दिया जाएगा तो 10.25% recovery rate पे जो शुगर केन का FRP है वो at present कितना है वो 315 रुपे पर किवंटल है लीजिये जी आपका MSP हो गया खतम इतना ही था इससे बाहत तो question आने वाला नहीं है अब तो एक अपरेल के हो याँ जन्वरी के अंदर आगा अब तो जन्वरी के अंदर वीडियो आएगा जब आपका मेंस का paper हो जाएगा तो मैं इनी वीडियो के screenshot लगा रहा हूँगा कि ये देख लो भाईया ये मैंने करवाया था और ये paper के अंदर आ गया MSP हो गया पूरा अब आपसे 2-3 question पूछूँगा जो मैंने खुद बनाए और 2-3 question पूछूँगा जो exam के अंदर आए और 20 question आपको दूँगा इस lecture के PDF के रहा quiz form में ताकि पढ़ाई कर रहे हो तो साथ-साथ questions को attempt करो जिससे आपको और ज्यादा फाइदा हो है ना तो जब बात करते हैं किस की जब बात करते हैं question की तो हो जाए शुरूर answer कीजिए MSP is fixed on the recommendation of CACP MSP को CACP recommend करता है वो apex body है apex advisory body है किस के लिए pricing policy के लिए कौन सी policy MSP comes under which ministry यह जो MSP है जो CACP किस ministry के अंडर में आता है ध्यान से answer करना पैसो के लेंदेन की बात चल रही है क्या यह ministry of agriculture के अंडर में आता है यह ministry of commerce के अंडर में आता है यह ministry of consumer affairs food and public distribution में आता है यह ministry of chemical fertilizer ministry of food processing industry a b c d अपना right answer लिखिए of course आप सही लिख रहे है कुछ लोग b के साथ जा रहे है b सही उतर नहीं है ministry of commerce and industry के अंडर में अपेड आता है क्योंकि वो commerce का पार्ट है बिसनस का पार्ट है लेकिन MSP जो है वो बिसने में शुरुआत में कहा भी था आपको government of India या ministry of agriculture के अंडर में आते हैं तो यहाँ पर जो right answer आएगा ministry of agriculture आएगा अगला question minimum support price is fixed on the basis of मेरा question है ही नहीं मैंने तो एक option add कर दिया क्योंकि AF5 आते है ना 4 आये हुए थे और आप देखेंगे paper में question आया है और आपको answer करने में जोर आने इसको और इसलिए का मैंने ढूंडने के लिए मानदारी से तीन घंटे लगाए या लगभग PPT वे चार साढ़े चार लगए होंगे लेकिन कितना time तो मुझे question ढूंडने बे लगा और देखो यह कहां से उठाया मैंने प्री पीजी एंट्रेंस जो राज्यस्थान के अंदर आता है तो इसने कहा कि MSP जो है वो किस बेसे भी fix किया जाता है average cost of production पे total cost of production पे long run average cost of production पे cost of cultivation पे या average cost of cultivation पे चलो मैं तुमारी help कर देता हूँ cost of cultivation तो नहीं आएगा average cost of cultivation भी नहीं आएगा total cost of production भी नहीं आएगा अब रहे गया A और C जड़ा बता हिए right answer क्या आएगा और ऐसे ही प्रशन exam के अंदर आते हैं और आप देख सकते हैं अच्छे अच्छे लोग फस गए हैं कोई भी सही उतर नहीं लिख रहा A, B, C, D सब answers के अंदर चले जा रहे हैं शुरुवात में का language is most important बाते करने वाले बहुत लोग मिलेंगे बाते करना बहुत आसान काम है लेकिन काम करना मुश्किल है अब question की language को देखिए तब समझेंगे तो भाई यहाँ पर राइट आंसर आएगा वो यह भी गलोट उतर है average cost of production नहीं क्योंकि 4, 5, 6 महीने की फसल है न तो long run का average निकालना पड़ेगा long run का average निकालना पड़ेगा तो long run average cost of production इसका सही उतर आजाएगा मज़ेदार question था ना? ओके आगे चलते हैं minimum support price of the agriculture crops in India is fixed by government on the recommendation of COETPG 2022 ने question बुचा था किसकी recommendation के उपर government of India जो है वो fix करती है किसको MSP जो कोई doubt ही नहीं है वो तो answer क्या आएगा CACP जो 1965 में आया था Commission for Agriculture Cost and Price और जजनाव है ये 1985 में जो मिला था अगला question AFO 2021 के अंदर आया who recommend the MSP and issue prices तो पता ही है कि recommendation की बात करेंगे तो कोन करता है वो CACP ही करता है अगला जो अभी कुछ दिन पहले नबाड के पेपर में आया था MSP of TUR for marketing season 22-23 जड़ा answer बताईए इसका क्या आएगा MSP जो है आपका क्या वो TUR के लिए कितना है 22 तेज के marketing season का अभी अपने discuss किया था कि अब तो बढ़ चुक है 7,000 हो चुक है लेकिन 22 तेज का पूचा गया तो वो कितना है वो 6600 रुपे है 6600 पर किवंटल अगला question OPSC OPSC AAO 2022 के अंदर पूचा गया था the difference of the government minimum support price and market price which is paid directly to the farmers के सरकार एक नियूंतम मुल्या देती है, market ने पैसा कम मिल रहा हो तो सरकार उतना पे करेगी नियूंतम मुल्या ते करेगी, ये kind of subsidy हो जाता है, ये WTO के किस के अंडर में आता है, green box subsidy में, blue box में, pink box में, ember box में, या फिर golden box में, आपके सामने है MSP से question है, मेरा ही नहीं, exam का question में ने उठाया है, और आप भी देखेंगे, अब सही answer नहीं मिल रहा होगा, जबकि 2022 के अंदर आया है, तो मैं फिर से बता दू, सिरफ concept से कुछ नहीं होगा, command बनानी पड़ेगी language पे भी, और pattern पे किस तरह question पूछे जा सकते हैं answer दीजिए, फिर मैं आपको answer बताता हूँ कि इस question का जो right answer है, वो क्या आएगा चलो, लिखो, लिखो, मैं तब तक check कर लूँ क्या check कर लूँ, कि कंजूस लोग class ले रहे हैं, कि like भी किया लोगों ने, साड़े 300 लोग class ले रहे हैं, और बताईए, मैं अच्छा पढ़ाऊंगा, पर पढ़ा रहा हूँ तो फिर of course, appreciation तो बनता है न यार okay, right answer की बात करते हैं green box, green box तो नहीं आएगा भाई, क्योंकि MSP problem create करते हैं तो तीन तरह की subsidy है, green box, blue box और ember box, यहां पर जो right answer आएगा आपको जाना पढ़ाएगा, ember box के साथ, यह है क्या सर, अच्छा बताता हूँ, पहले subsidy वाला concept आपको समझना पढ़ाएगा क्या होता है, subsidy जानते हैं, हाँ जानते है अच्छा good और bad लिख के बताओ चैट के अंदर, subsidies अच्छी होती हैं जादा लोग bad कह रहे हैं, और कुछ लोग इसे good भी, नहीं है, जादा लोग good भी कह रहे हैं, mixed review चल रहा है तो आपको बता दू, subsidies क्या है, आपका personal opinion है, पर WTO कहता है कि subsidies अच्छी रही है, WTO से bad ही consider करता है, तो WTO discourage करता है, Sir, WTO कौन होता है करने वाला, by WTO है, World Trade Organization, उसके member हो तो उसकी बाते आपको माननी पड़ेंगी, तो WTO के हिसाब से तीन subsidies होती है, तीन category बनाई है, जिसको नाम दिया गया, green box, blue box और amber box, दो green तो आपको पता ही है, सडक पे जब जब जा रहे हो green light आपको मिलगी, तो कोई tension नहीं, बिंदास चलते रहे हो, तो green box subsidy में तो कोई tension ही नहीं है, पहले मैं आपको बता दूँ कि WTO subsidies को discourage क्यों करता है, एक काम करते हैं आप जो लोग मेरी class ले रहे हो, आप कहां से ले हो, भारत से ले रहे हो, को इंडिया लचाया, एक किलो का बीश रूपे, निपाल वाले बच्चे का भी खर्चाया, बीश रूपे आपकी सरकार ने आपको subsidy देधी 10 रूपे की, निपाल सरकार ने subsidy दी 5 रूपे की जैसे आपको 10 रूपे की beloi तो आपके लिए कितना खर्चा रहाआ गया दस रुपे का, निपाल वाले के लिए कितना खर्चा रहा गया, पंदर रुपे का, अब तुम दोनों लोग जो है श्रिलंका गई, है ना क्या करने के लिए, लंका में से रावन को आग लगा, कितनी रावन को आग लगा ओगे भाई, नहीं अब नहीं लगानी है, तुम श्र बोल रहे हो तो उसका खरचा इतना आया तो वो तो भेच नहीं पाएगा उसका तो नुकसान हो गया लेकिन नुकसान हुआ किस कारण से गर्मेंट की subsidies के कारण से तो international level पे subsidies नुकसान करती है trade के अंदर इसलिए subsidies को discourage किया जाता है उम्हीद करता हूँ बात समझ आई होगी कि subsidies अच्छी क्यों नहीं है अब बात कर लेता हूँ subsidies के अंदर कि इसके green, blue और ember box की इन box की बात करते हैं भाई लोगो तो green box subsidy तो green कह रहा है कोई दिक्कत निया चलने दो तो green box subsidy जो होती है ना वो तो क्या है non trade distorting है मतलब train को कोई नुकसान नहीं पहुंचाती है जैसे जो subsidy सरकार देगी research के लिए भीमारी control करने के लिए या फिर infrastructure development सड़के बनाने के लिए सुईधाई लाने के लिए तो W कहता दे दो यार कोई दिक्कत निया यह तो तो बड़ी आगामी कर रहे हो research करवाओ नई variety लेकर हो हमें क्या दिक्काता है तो यह वाली तो है green box subsidy इसमें कोई चकर नहीं है दिया जा सकता है लेकिन green से आगे blue box में WTO कहता है कि यह जो है यह considered as lesser trade distorting वो तो non trade distorting है कि बड़ी trade को कोई दिक्कत ही नहीं होती इनसे करो इनसे दिक्कत होती है यार थोड़ी वह तो होती है less trade distorting है जिनने कहां पे डाला जाता है blue box के अंदर डाला जाता है सर इसमें क्या आ सकती है इसके अंदर क्या आ सकता है कि अगर मालनो government ने marketing free कर दी कि भाई अगर तुम्हें गाउं से लेके आना है तो गाउं से शहर तक लानी जो train है ना वो हमारी train में लेके आओ फ्री है तुम्हार लिए train तो वो क्या हो गया वो kind of blue box में जाएगा जो थोड़ा बहुत problem कर सकता है ज़्यादा नहीं करेगा लेकिन ये सबसे ज़्यादा problem करती है कौन सी ember box subsidies ये जो है ये क्या कर सकती है these can distort international trade जो मैंने अभी आपको दिखाया था है न कि सरकार ने subsidy दे दी तुम्हारा वीट 10 रुपे का है उसका 15 का है तो वो वो विचारा international market में business का रही नहीं पाएगा वो trade को distort कर सकती है इसके अंदर क्या आ जाती है इसके अंदर आ जाती है subsidies जो input के लिए देती है जैसे fertilizer subsidy होती है seeds की subsidy होती है electricity जो पंजाब में जैसे free चल रही है ये subsidy है irrigation पे subsidy है या फिर minimum support price ये भी अपने आप में subsidy का form है तो भाईया WTO कहता है कि ये Ember box subsidy अगर paper पढ़ते हो पिछले ही साल WTO ने घेरा था भारत को इस बात पे कि भाईया तुम्हारे चल क्या रहा है ये तु तो MMSC दे रहे हो ये हो क्या रहे है तो इधर तो किसान कहता है MSP सही नहीं मिल रहा उदर WTO भारत को घेरता है इस बात पे कि भाई तुम कर क्या रहे हो क्यों दे रहे है MSP क्यों दे रहे हो subsidy वो कहता है इसे international trade खराब हो रहा है तो green box वाली subsidy कोई दिक्कत नहीं करती blue box वाली थोड़ी बहुत करती है amber box वाली main दिक्कत कंसीडर करती है इसलिए WTO कहता है ये वली subsidies देना बंद करो WTO ऐसा कहता है आप क्या कहते हैं आपको समझ आ गया तो yes कहिए नहीं आया तो no कहिए तीन subsidy मैंने पढ़ाई और मैंने दिखाया आपको कि मेरा question नहीं है exam के अंदर आया हुआ है हर बार कहता हूँ मेरा telegram channel follow करोगे तो आपको one liner question नहीं मिलेंगे standard question दिखेंगे क्यों जैसा paper आएगा ना वैसा ही हम question डालेंगे बच्चे को मुश्किल तो लगेगा आपको free test में दे रहा हूँ कल जो test आपका होने वाला अगर आप live देख रहे हो तो कल वाला test थोड़ा difficult है कल वाला नहीं शायद परसों वाला कल वाला तो पहले से upload था परसों वाला आज मैंने किया थोड़ा सा change तो वो difficult है पर difficult क्यों बनाया कि आपको paper वाला feel आया असान नहीं आये चलो आगे चलते हैं अगला तो असान सा question है यह मेरा खुद का है यह paper में नहीं आया government of India has promised to give at least what percentage of margin over the cost of production कि government of India ने कितना promise किया कि भाई इतना तो हम क्या करेंगे देंगे ही देंगे आपको मुनाफा 10% 25% 50% 70% या फिर 100% जल्दी से बताईए खतम करते हैं यार ऐसी चलता रहा तो अगली class का time हो जाएगा अगली class भी है ना ओके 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 तो सब लोग C के साथ जा रहे हैं कोई doubt वाली बात ही नहीं है obviously आप सही लिख रहे हैं जो right answer आएगा 50% will be the right answer पर क्यों सरकार कहते है 50% तो देंगे ही देंगे लेकिन wheat पे तो सरकार बोल दिये 102% दे रहे हैं तो minimum 50% की guarantee सरकार दे रही है इसका अगर आपको PDF चाहिए होगा या फिर जैसा कि मैंने बोला इस पे quiz भी आपको मिलेगी 57 question मैंने practice करवा दिये हर lecture के साथ 20 question quiz दूँगा हलाकि मैंने पिछली बार भी कहा था और DB है जो मैंने ग्रोनमी के लिए कहा था लेकिन वो टेलेगराम पर आगे पीछे हो जाती है अब मैं folder बना दिया हूँ ये आपके सामने app है इसके paid course पे click करना पे कुछ नहीं करना paid course पे click करना प्लेस तो अब जाओ एग्री कोचिंग चंडिगर नाम की application को डाउनलोड कर लो सर्च करना एग्री कोचिंग चंडिगर जिल लोगा उस quality नहीं होती वो promote करते हैं किसी और की app उपर दिख जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन हमारे वाली आपको सर्च करते हैं दिख जाएगी पेड कोर्स पे click करना click करते ही आईवीपीएस एफवी कैटेगरी आपको मिलेगी इस कैटेगरी में ऐसे आपको कोर्स दिखेगा ये वाला bilingual इसके view demo पे click करना payment नी view demo पे click करना और उसमें एक folder में ने बना दिया current affairs का current affairs के अंदर जाना आपको pdf भी मिलेगा और उसके साथ कुईज भी मिल जाएगी और जैसे से पढ़ाता जाओंगा lecture आपके यहां पे available होंगे और lecture के साथ जो class pbdp मतलब जो notes होंगे क्योंकि मैं कुछ-कुछ notes भी दूँगा extra तो इसका pdf और जो notes होगा आपको वहाँ पे मिल जाएगा उसके अलावा ये तो आप attempt करी रहे होंगे जो मैंने 25 free test announce किये थे जिसने जो नहीं कर रहे होंगे तो again आपको ऐसे यहाँ पे click करना है test series पे वहाँ पे AFO mains आपको option मिल जाएगा उसके अंदर यहाँ पे free gift by ACC free test लिखे हुए है इसके अंदर बहुत सारे test है please attempt कीजिए और exam level के question आपको यहाँ पे दिख जाएगे 25 test है 15 mains के 5 pre के अभी के लिए पांच मैं आपको जनवरी के अंदर मेंस के फिर से दे दूँगा तो आप चेक कर सकते हैं exam में कैसा level आता है class में कुछ problem आई हो तो please suggestion दीजिएगा तक ही मैं अगरी बार इंप्रूव कर सकूँ कोई doubt रह गया होगा तो आज class का current face आज का class का current face link एक पदम जी है आप पदम तो है भाईया आप class का link बोल रहे है link मिल जाएगा सर है ना YouTube के ओपर class है आज आज पांच बजे नहीं साड़े चार बजे हमारी YouTube पर class start होगी वहां पर उसको attend कीजिएगा MSP को decide कोन करता है G O I S C C E A एगरी भाई तुने ध्यान से ने सुना C C E A और G O I में कोई फरक नहीं है क्यों नहीं है government of India तो government अब मोदी जी है के government of India है भाई government of India का part हुए ना मोदी जी तो government of India ही decide करता है पर government of India के committee है जिसका नाम है C C E A C C E A Cabinet Committee on Economic Affairs तो गंगादर ही शक्ति नहीं है भाई government of India बड़ा नाम हो गया अब आप बोलोगी sir government of India करता है कि ministry of agriculture करता है तो government of India बड़ा हो गया उसके अंदर ministry of agriculture आ गया आप बोलेंगे sir ministry of agriculture करता है कि department of agriculture and cooperation करता है भाई department of agriculture and cooperation करता है तो ध्यान से sequence को समझिए department of agriculture and cooperation ही करता है which comes under ministry of agriculture and farmers welfare ministry of farmers and agriculture ministry of agriculture and farmers welfare comes under government of India उसके अंदर एक committee है जो है C C E A तो कोई tension नहीं है sir वो आपका ही part है आपका part मतलब सेम आंसर है ओके ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है सर बताया कौन सा क्लास है आज 6 बजे अच्छा वो आपके लिए नहीं है that class is for English medium student तो वैसे वो paid class है वो 6 बजे है बट मेरी class है मुझे जाना पड़ेगा तो I have next one minute कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं और देखिए शुरुबाद में जो कह रहे थे ना course कब चालू करोगे वो है यह नहीं अभी क्योंकि पढ़ता नहीं है बच्चा बस comments यह सब यह सब बुरी आते हैं तुम्हारे अंदर जो तुम पढ़ते नहीं हो पर यह सब करते हो अब वो अब करते है ना यार तो तीरा होने के लिए मैनत तो करने ही पड़ेगी ओके पीडी चेस थैंक्यू सो मच कोई डाउट नहीं बचा भई सारे डाउट सांसर हो गया अकाश पांडे हिंदी में नहीं मिलेगी भाई हिंदी इसकी हिंदी नहीं कर सकता या यह लिए इंदी ही ही है थोड़ा English पढ़िये कहो तो कर दूंगा वही दिक्कत नहीं है लेकिन उतना Hindi English आपको पढ़ना पढ़ेगा ओके राहूल सेस्टीच इंगलिस से राहूल as I told or as I informed everyone my class will start again at 6 p.m. that is for English medium batch only and in that batch also I am going to teach the same topic and that too in English only fully English so you can attend that session but unfortunately that is not free that session is available in the paid course of English medium you can go to our application and buy the course anytime we are teaching in three mode that is full English medium bilingual medium as well as full Hindi medium so I'll end this session right now I'll see you again in with the next current of a session so till then take care bye-bye have a great time enjoy your evening enjoy your Sunday and start your Monday with the full energy and revise everything and for revision use that scientific formula or scientific approach which I told you in the yesterday's video 137 30 I'll see the next class till then take care bye-bye Jai Hind Jai Bharat